हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं आपको घर्मी के लिए बहुत हेलफुल होने वाले फ्रूट्स के बारे में इन्फर्मेशन देने के लिए जा रहे हूँ घर्मी की सीजन में हमारे शरीर को ठंडक दे और हमको रिफ्रेशिंग और कुल रखे वैसे बहुत सारे फ्रूट्स कुद्रत नहीं बनाए हुए है उसमें से एक है मस्क मेलन याने के खर्बूजा याने के सककर टेटी तो सब लोग उसके बारे में फैमिलियर तो है ही लेकिन उसके खाने के क्या-क्या फायदे है वो सबको नहीं पता होता है तो आज मैं आपको डीटिल्स में उसके खाने से क्या-क्या फायदे होते हैं उसके बारे में इंफर्मेशन देने के लिए जा रही हूँ ये एक राउंड शेप्ड यलो कलर का वाइट कलर का या तो औरेंज कलर का अंदर से औरेंज कलर वाला फ्रूट है उसकी स्मेल भी बहुत एरोमेटिक रहते हैं याने कि वो उसकी स्मेल से अपने मुह में पानी आ जाता है और खाने का मन होता है और ये बहुती स्वीट फ्रूट है इसलिए उसको सककर टेटी भी बोलते है उसमें वाटर कंटेंट जादा होने की वज़े से ये हमारे शरीर को कूल और हाइडरेटिंग रखता है अगर हम मस्क मेलन को राइड तरीके से खाते है तो उसके गर का उसकी स्कीन का और उसके बीच का सबका बहुत सारे फाइदे है 100 ग्राम मस्क मेलन में से आपको 34 कैलरीज मिलता है उसमें कॉलेस्ट्रोल 0 है और उसमें सोडियम 60 mg है पोटाशयम 267 mg है डाइटरी फाइबर 0.9 ग्राम है जबके टोटल कार्बोईडर उसमें 8 ग्राम है प्रोटीन उसमें 0.8 ग्राम है विटामिन A 67 परसंट है और विटाम मेलन उसमें 1 परसंट तक रहता है और विटामिन B65 परसंट है मेगनेशम 3 परसंट है मस्क मेलन हमारा इम्मूनिटी बढ़ाने में हेल्प करता है मस्क मेलन रीच इन विटामिन A और C है जो एक पाबरफुल एंटियोक्सिडेंट है जो हमारे शरी को फ्री रेडिकल से प्र मस्क मेलन हाई इन फाइबर रहता है और उसमें पानी की मात्रा भी जादा रहती है तो जो लोगों को इन डाइजेशन और कॉंस्टिपेशन की समस्या है वो लोगों के लिए बहुत ही लाबदायक रहता है यह बाउल मूवमेंट को रेगुलेट करता है और स्टरमक को काम कूलिंग इफेक्ट देता है उसमें रहा वीटामिन सी स्टरमक हatem को अच्छा करता है तो मस्क मैलन में रभूटेशम की मात्रा भी काफी है उसकी वज़ओ से यह बलर प्रेशर मेंटेन करनेमें हेल्प करता है उसके साथ सातमें यह स्ट्रेस लेवल को कम करने में भी उठरश्यम की मात्रा ज़ाधा होने की वजह से ये हमारे हाट बीट को नॉर्मलाइज करके ब्रेइन को ज़ाधा ओक्सीजन सप्लाइ करने में हेल्प करता है जिससे हमारा ब्रेइन ज़ादा काम डाँन रहता है और फोकस रहता है उसमें रहा फाइटending बीटा केरोटिन और वीटामिन A हमारी गट हेल्थ को अच्छा करता है जो डायरेक्लि हमारी immun system को अच्छा बनाता है उसके अलावा मस्क मैलन में रहा वीटामिन C, white blood cell को बढ़ाता है और हमको viruses और bacterial disease से बचाता है मस्क मिलन सपोर्ट हेल्दी वीजन एड आई हेल्थ उसमें एंटि-अक्सिडन प्रॉपर्टी धीटा-कारॉटीन ,,,,,,,gosacósacin ,,,,, जो एंटिद और हल्ट को सपोर्ट करता है और हमको एज रिलेटेड़ वीजन — नॉज से बचाता है और आई function को अच्छा बनाता है मस्क मिलन हमारी स्कीन को भी अच्छा बनाता है उसमें रहा वीटामिन ए और सी में एंटी ओक्सिडेंट प्रॉपर्टी है जो हमारी स्कीन में से इंप्यूरिटीज निकालती है और स्कीन को हाइड्रेटरिंग करती है और कोलाजन बनाने में हेल्प करती है जो हमारी स्किन को naturally glowing बनाती है उसकी स्किन का paste बना के आप उसको face mask की तरह भी उप्योग कर सकते हो ये एक बहुत ही अच्छा free का beauty treatment है जो हमारे face को hydrate करता है और dryness कम करता है और blemishish और acne को भी कम करता है musk melon हमारे hair growth को बढ़ाने में भी help करता है उसमें रहा vitamin A hair growth में help करता है vitamin A stimulating production of sebum जो sea basis glands में से oil secretion बढ़ाता है और हमारे बालों को healthy रखने में help करता है आप musk melon का बालों में scalp में भी लगा सकते हो वो hair growth बढ़ाने में help करता है musk melon में anti-inflammatory property भी रहती है जो arthritis से होने वाले pain में relief देती है जो लोगों को rheumato right arthritis से वो लोग को भी अपने diet में musk melon को जरूर शामिल करना चाहिए उसमें रही antioxidant और anti-inflammatory property हमारी हड़िया और joint में से inflammation को कम करके हमें osteoarthritis और osteoporosis जैसी बीमारियों होने से बचाता है musk melon हमें दातों में होने वाली पीडा में भी relief देने का काम करता है musk melon की peel में से आप mouth wash भी बना सकते हो उसकी पील को पानी में उबाल के उसके पानी से गरगल करने से हमें दातों में होने वाली पीडा में रिलिफ मिलता है मस्क मेलोन लंग्स के लिए भी बहुती फाइदे मंद है उसमेरा वीटामीन A और C शरीर को में से पॉल्यूशन और फ्री डेडिकल से प्रोटेक करता है हमारे लंग्स को रिजूनेट करता है जो हमें फूली और प्रॉपरली ब्रीथ करने में हेल्प करता है मस्क मेलोन आप बहुत तरीकों से खा सकते हो सलाड में रोटी के साथ में या फिर उसका ज्यूस बना के उया फिर उसका स्मूधीस बना के भी आप पी सकते हो है तो फ्रेंड्स ये तो थे गर्मी की सीजन में हमारे शरीर को कूल और रिफ्रेशिंग करने वाला फ्रूट्स मस्क मेलन के फाइदे अगर आपको ये information अच्छा लगा हो तो like, share और subscribe ज़रू करना